Hello students, I am Sunny Gupta of Maths teacher. Today we will discuss about chapter 3rd of class 6th, playing with numbers. The topic is divisibility test. Divisibility test में सबसे पहले आता है divisibility बाय टू। अब टू से कोई नंबर डिवाइड होता है, इसके लिए क्या पहचान हमें करनी होगी कि जो नंबर है उसके लास्ट डिजिट में या तो ज़ीरो आ जाए या टू आ जाए या फोर आ जाए या सिक्स आ जाए या एट आ जाए, ठीक है। दीज फाइव नंबर अगर उसके लास्ट डिजिट में आ जाते हैं तो वो नंबर जो है वो दो से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। अगर divisibility बाय थ्री चेक करनी है तो हम क्या करेंगे, जो भी नंबर है उसके डिजिट्स को ऐड करेंगे। फोर सिक्स एट है, तीनों को ऐड करेंगे, ऐड करके एटीन आता है। इफ़ दिस एडिशन या this answer is divisible by three then given number is also divisible by three, ठीक है। तीनों डिजिट को ऐड करा, जो नंबर आता है अगर वो डिवाइड होता है तो गिवन नंबर भी हमारा डिवाइड होगा। फोर से कैसे पता करेंगे, लास्ट के दो दो डिजिट होते हैं अगर वो फोर से डिवाइड हो जाते हैं किसी भी नंबर के, ठीक है, तो वो नंबर क्या होगा, फोर से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। जैसे सिक्स टू एट फोर है, last two digits divisible by four है, ये भी डिविजिबल बाय फोर है, ये भी डिविजिबल बाय फोर है। Divisibility by five, last digit अगर ज़ीरो या फाइव आ जाए तो वो नंबर फाइव से डिवाइड होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। Divisibility बाय सिक्स, अगर कोई नंबर टू और थ्री दोनों से डिवाइड होता है, ठीक है, दोनों से इकट्ठे मिलकर वो अगर डिवाइड हो जाता है तो वो नंबर सिक्स से डिवाइड होगा। जैसे सिक्स थ्री सेवन टू, अब ये टू से डिवाइड हो जाएगा, लास्ट में टू है। थ्री से डिवाइड करने के लिए हम इसको ऐड करके देखेंगे, six plus three nine plus seven sixteen plus two four, sixteen plus two eighteen. Eighteen क्या है, डिविजिबल बाय थ्री है, तो ये टू से भी डिवाइड होता है और ये थ्री से भी डिवाइड होता है, इसका मतलब ये नंबर सिक्स से भी डिवाइड होगा। Divisibility बाय सेवन ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आपने थोड़ा ध्यान से देखना है। सबसे पहला double the digits in ones place, जो भी वंस प्लेस पर डिजिट होगा उसको आप डबल करेंगे। Subtract the number formed by the rest of the digits, जो डिजिट रेस्ट बच गए हैं जो, ठीक है, उनमें से उसको माइनस कर देंगे। If the number obtained is divisible by seven, जो नंबर बन तब आता है, रिजल्ट जो आता है, अगर वो सेवन से डिवाइड होता है तो वो नंबर डिविजिबल बाय सेवन होगा। जैसे कि सिक्स वन सिक्स है, ठीक है, लास्ट का डिजिट क्या है सिक्स, इसको डबल किया ट्वेल्व आ गया। रेस्ट डिजिट कौन से रह गए, रेस्ट नंबर सिक्सटी वन रह गया। सिक्सटी वन में से हमने ट्वेल्व को क्या करना, माइनस करना है। माइनस करने के बाद फोर्टी नाइन आया है, forty nine is divisible by seven, ठीक है, अगर ये डिविजिबल बाय सेवन है तो ये नंबर भी डिविजिबल बाय सेवन होगा। Divisibility बाय एट, अगर last three digit divisible by eight हैं तो नंबर डिविजिबल बाय एट होगा, ठीक है। ये last three digit, last three digit, इनको ऐड करके देख, इनको सॉरी डिवाइड करके देखेंगे एट से तो वो डायरेक्ट डिवाइड हो हो जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये पूरा नंबर भी डिवाइड होगा। Divisibility बाय नाइन, अगर जो जैसे हमने इस ये सेम रूल जो है ये divisibility बाय थ्री की तरह है कि सम ऑफ डिजिट्स अगर थ्री से डिवाइड हो जाता है तो वो थ्री से डिवाइड होगा, अगर सम ऑफ डिजिट नाइन से डिवाइड होता है तो वो नाइन से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, divisibility by ten, if last digit is zero, ठीक है, जो है वंस प्लेस में अगर जीरो आ जाता है तो वो नंबर टेन से डिवाइड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। Divisibility बाय इलेवन, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको आपने कैसे चेक करना है, हमने इवन और ओड प्लेस पर जो नंबर है उनको ऐड करना है और फिर उनका डिफरेंस निकालना है। अगर डिफरेंस ज़ीरो या इलेवन, इलेवन आ जाता है या इलेवन का मल्टीपल आ जाता है तो वो डिविजिबल, डिविजिबल बाय इलेवन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। जैसे five seven eight nine three है, ठीक है, मैं इसको इवन मान लेता हूँ तो ये ओड हो जाएगा, ये इवन है तो ये ओड है, ये इवन है। तो पहले मैं इवन नंबर को ऐड करता हूँ, five plus eight thirteen plus three sixteen, sixteen आ गया। ऐसे ही ओड प्लेस को seven plus nine sixteen, minus करके ज़ीरो आ गया, ज़ीरो है तो divisible बाय इलेवन है। ठीक है, ये इलेवन का मल्टीपल आ जाता है, जैसे यहाँ पर अगर माइनस करके हमारे पास ट्वेंटी टू आ जाता है, थर्टी थ्री आ जाता है, तो वो भी इलेवन से डिवाइड होगा। अब ये, ये नेक्स्ट नंबर मैं आपको बता रहा हूँ, three plus five eight plus five thirteen plus seven twenty, four plus four eight plus four twelve, twenty minus twelve eight आ रहा है, तो ये divisible बाय इलेवन नहीं होगा। कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपने ध्यान रखनी है। If a number is divisible by another number, एक नंबर किसी नंबर से डिवाइड होता है, it must be divisible by each of the factors of that number. जैसे वन ज़ीरो एट है, ट्वेल्व से डिवाइड हो गया, तो ट्वेल्व के फैक्टर क्या है, one two three four six twelve. तो ये जो फैक्टर्स हैं ये सारे नंबर भी इस वन ज़ीरो एट को क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। ठीक है, this shows that every number divisible by nine is also divisible by three, also every number divisible by eight. देखो ये जो हमने पिछली प्रॉपर्टी पढ़ी है उसका मतलब क्या है कि अगर ये नंबर थ्री, अब नाइन थ्री से डिवाइड होता है, इसका मतलब नाइन के जो फैक्टर होंगे, ठीक है, हर एक जो नम-, नंबर होगा नाइन का, नाइन के जो मल्टीपल होंगे वो भी थ्री से क्या होंगे, डिवाइड होंगे। Also every number divisible by eight is also divisible by, अब कोई भी नंबर है जो एट से डिवाइड होता है वो वन टू फोर एट से भी डिवाइड होगा क्योंकि ये इसके फैक्टर हैं। If a number is divisible by two co prime number, co prime number कौन से होते हैं, जिनके बीच में कुछ कॉमन नहीं है, ठीक है, एच सी एफ जिनके बीच का वन आता है, it must be divisible by their product. अब ये फोर सिक्स टू है, ये टू से डिवाइड होता है, थ्री से डिवाइड होता है, तो इन दोनों के प्रोडक्ट यानी सिक्स से डिवाइड होगा। अगर कोई नंबर है जो फोर से डिवाइड होता है और फाइव से भी डिवाइड होता है, जैसे ट्वेंटी है, ट्वेंटी जो है वो फोर से भी डिवाइड होता है, फाइव से भी डिवाइड होता है, इसका मतलब वो फोर इंटू फाइव यानी ट्वेंटी से भी डिवाइड होगा। If a number is a factor of each of the two given number then it must be a factor of their sum and difference. जैसे eight is a factor of forty eight and fifty six, forty eight और फिफ्टी सिक्स जो हैं वो एट के फैक्टर हैं, यानी एट इनका फैक्टर है, इन दोनों के फैक्टर का एट आता ही आता है। तो इनका सम अगर हम करें वन ज़ीरो फोर, ये भी क्या होगा, इनका भी, इसका भी फैक्टर क्या होगा, एट होगा। और इनको अगर मैं माइनस करूँ तो ये जो होगा ये भी किसका फैक्टर होगा, एट फैक्टर होगा, इसमें भी एट जो आएगा, एट फैक्टर आएगा, ठीक है ना। Thank you students.